नमस्कार विद्यार्तिमीत्रों हुँछु भावेस कजेरा विज्णान अने टेक्नोलोजी नी यूट्यूब चैनल नी अंदर आपनू हर्दिक स्वागत छे आजे आपड़े प्रक्रण नंबर एक एनो चोथो तास आपड़े अप्यास करी ले आजी अपने ज़ारे पन लिंक आपी एची एक साथे बब्बी वीडियो नी लिंक आपी एची है लिंक आपड़े नजीक ना समय मां एकम कसोटी आवे आपने ये कम कसोटी ने तैयारी ना भाग रुपे ए समय सर अभ्यास्क्रम पूरो थाए ए माटे आपने एक साथे बब्बे विडियो मुखी रहा हता आज ना लेक्चर मा आपने एक अज विडियो मुखी शो तो आ तास नी अंदर आपने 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 उचे गलन गुप्त उसमा अब ए एना पेला आपने गलन बिंदू विशेनी वाद कर लेगे गलन बिंदू एकले सुकी दू के जे ताप माने जे छिल्ला अभ्यास छिल्ला सुकेवाई के प्लेक्चर नी अंदर आपने भणी गया गलन बिंदू सुकेवाई तो कोई चोकस ताप माने जारे घन गन पदार्थ ने गरम करवा मा आवे छे त्यारे एक गन पदार्थ नो प्रवाहिस्वरूप मा रुपान्तर थाए छे जे ताप माने गन पदार्थ नो प्रवाहिस्वरूप मा रुपान्तर थाए ते ताप माने केवाई ते पदार्थ नो गलन दे अवे एनो आपने कहिया प्रयोग अपने प्रवुरुत्ती आपेली ए प्रवुरुत्ती नी अंदर तमें जोयू हसे के बरफ से एक बिकर नी अंदर बरफ लिदू एमा अपने थर्मोमेटर मुंक्यू थर्मोमेटर मुंक्यां पची ज्यारे अपने ए बरफ ने गरम करवानी शरू वात करिये जे गर पाणिमा रूपांतर थवानू सरू थई हो पण तापमां जेचे जिरो अउंस सेल्सियस थी आगर वदतु न थी जो जुदम यह उंकि दूझे कि बरफ जिरो अउंस सेल्सियस तापमां ने आपने ज़े आपीए छी गरम करवानू तो माइनस मा अपने सरू करेची जेम जेम त्यारे पानी मा रूपान तर थाई त्यारे ये तापमान जे जिरों मुझे आगळ बत्तो न थी तो आपड़े जे गरम करी गर्मी गई क्या मनमा प्रश्ण थाए गरम करवानी सरुवाद करी एकले तापमान वधु जो ये तापमान वधतु नथी तो गयो क्या तो जे गयो छे एन आपड़ा सो कहिए छे गलन गुप्त उस्मा पराबर अहीं आपने गलन गुप्त उस्मा नी समझूती आपी छे के गलन ना प्रयोग नी प्रक्लिया दरम्यान गलन बिंदू सुधी पहुच्या बाद जे तापमान छे ए तापमान गलन बिंदू सुधी पहुच्या बाद ज्या सुधी संपूर्ण बरक पिगली न जाए त्या सुधी तापमान बढ़ला तू नथी जे मैं तमने अमना चर्चा करी, कि गलन बीन्दू नो जिया प्रयोग छे, ए प्रयोग मां अपड़े पदार्थने गरम करवानी सरुवात करिये छी है, पन पछी येवू बने छे कि गलन बीन्दू सुधी तापमान पहुँची जाए, पछी ज्या सुधी बध्धोज बरप पिगड़ी न जाए त्या सुधी तापमान बदलातो नथी तापमान मा कोई फेरफार थतो नथी इतले यहां एव किदूछे के बिकरने गर्मी आपवा छता तापमान पचलगा चत आपड़े नीचे थी बर्नर के स्पिरिट लेम हटाव्यों नथी ए ज्यां छे एम नो एम छे तेम छता आपड़े ए जे पदार्थ छे पदार्थ नू तापमान वद्तू नथी अचलगाए छे आनू कारण सुन तो गलन बिंदू एकले आपड़े सुकिदू के कणों वच्चे जे आकर्षन बढ़ छे ए आकर्षन बढ़नी उपरवट जहीने आपड़े जे आपकर्षन बढ़ तुटे अने प्रवाही माथी वायुस्वरूप मा रुपांतर थाया कणों वच्चे नू पारसपरीक आकर्षन बढ़नी उपरवट जहीने द्रव्यनी अवस्था बदलवा माते उस्मान वप्योग छाई आपड़े जे गर्मी आपी रहा है जे तापम अचड़ थाया जीरों सेल्से से तापमान पहुंचिया पची आपड़े जे कई भी गर्मी आपी एची ए बधी गर्मी नो उप्योग क्या थाई छे तो कणों वच्चे पारसपरीक आकर्षन बढ़नी उपरवट जहीने द्रव्यनी अवस्था बदलवा माते ए उप्योग थाया जे परन्तु वहिया सूचे तापमान मा कोई पण फिरफार ठतो नथी अन्य जे कण छे कण बद्धिज उर्जा उसमा उर्जा सोसी ले बरफ ना कण पासे उसमा उर्जा जे पाणी नू कण छे एना करता के वी हसे ओची कारण के बरफ ने गर्म करती वक्त आपने ज पांतर ठवा माटे एने ए बद्धि उसमा उर्जा नो पियोग कर बरब कले अईया एवु मानवा मा आवे छे के उसमा उर्जा बिकर मा रहेला संगटकों मा छुपाएली छे आपने जे गर्मी आपी ए बदी गर्मी क्या गई तो जे बिकर नी अंदर जे बरफ भरतो ए बर पड़सू कि दूछे गुप्त उसमा गुप्त नो अर्थ छुपाएली अहीं आयों करवा माड़ गलन माटे नी प्रक्रिया छे एटला आपने कहिए ने गलन गुप्त उसमा तो व्याखिया ही आपने किद्री के पदार्थ गलन बिंदू जेटला तापमाने अने एक वाता वरन दबान एक किलोग्राम गन पदार्थ ने प्रभाही अवस्था माथी रुपान तरित करवा माटे आपवी पड़ती उसमा उर्जा एकले गलन गुप्त उसमा दरेक विद्या थे मित्रों मारी साथे व्याख्यानों पुण्रा वर्तन करशे पदार्थ ने गलन जितला ताप माने अने एक वाता वरन दबाने एक किलोग्राम गन पदार्थ ने प्रभाही अवस्था माथी रुपान तरित करवा माटे प्रभाही अवस्था मा रुपान तरित करवा माटे आप भी पड़ती उसमा उर्जा ने क्यावाई गलन गुप्त उसमा इतले के एन ना करता वदू उर्जा कोनी पासे हसे तो बरफ ना कण पासे नी उर्जा ये पाणी ना कण करता के वी हसे वधार हसे बरफ नी गलन गुप्त उस्मा की जी आपड़े 355 गार जूल प्रती किलोग्राफ गलन गुप्त उस्मा केकले सुन तो आपड़े आडिते लखवान घायाकू के गलन ना प्रयुगनी प्रक्रिया दरम्यान गलन बिन्दू सुधी पहुंचया बाद ज्या सुधी संपूण बरपिगळी न जाय त्या सुधी तापमान बजलातू नती विकर्ने गर्मी आपवा छता तापमान पचल रहेचे कणों वच्चेना पारस्परीक आकर्षण बढ़नी उपरवट जैने द्रव्यानी अवस्था बदरवा माटे आ उस्मानों उप्युग थाय परन्तु तापमान मा कोईपन फिरफार दरुशा आव्यासी वाय उस्मा उर्जा एसुकर चे सोसी लेकि M मानवा मा आवे छे के उस्मा उर्जा बिकर मा रहेला सम घटको मा छुपायली होईचे माटे तेने गुप्त उस्मा कहे चानि गुप्त नों अर्थ छुपायली M करवा माँ लेग्या क्या पदार्थने तेना गलन बिंदु जितला तापमाने औने एक वातावरन बाणे एक किलोग्राम घन पदार्थ ने प्रवाही अवस्थामा रुपान तरिक करवा माटे आपनी पड़ती उसमा उर्जा ने गलन गुप्त उसमा करें जे इटले के जिरो अउंस सेल्सियस थापमाने पाणी ना कण नी उर्जा तेज थापमाने बरफ ना कण नी उर्जा करता के भी होए वर अथा बरफ ना भरफना जर्थ ना याकश्री ननी रर्जा के भी होए वाधार眪ांत लग्सी प्रशंवाद्र अधान वाक्र प्रवाही माथि भायू माँ। एक वाता वर्ण दभाणे जे ताप माणे प्रवाही उकलवा लागे ते ताप माणे तो प्रवाही माथि वराल स्वरूप मां रुपांतर थो presenting उकडवानो अर्थसुकिदो प्रवाही माथी वरालमा रुपांतर थो एक वाता वरन दबाने जे तापमाने प्रवाही उकडवा लागे जे ते तापमाने ते पदार्थिनों उत्कलन बिंदू कहे जे उत्कलन बिंदू वाता वरन उपर आधारित होई शे कारण के वाता वरन जे प्रमाने होई ए प्रमाने एनी उकडवानी प्रक्रिया थाए ठंडामा ठंडू तापमान होई तो उकडवानी प्रक्रिया धिमी थाए गरम तापमान होई तो उकडवानी प्रक्रिया जडपी था परवत्नु सिखर बनने जिगी आए थोड़ो गणो फेलफार आप वधारे फेलफार ना होए थोड़ो कज फेलफार होए पानी माटे उतकरन विंदू के टलू सेल्सियस ता तापमान एने जो अपने केलिविन मां पे रविये तो 233 उमेर वाना एटले 233 केलिविन जे रिते गलन गुप्त उसमा चीए जरिते बास्पी भवन गुप्त उसमा जेम आहिया आपड़े घनने गरं करिये छिए अने तापमान ज्या सुधी बद्दूज बरक पाणी मा रुपान तरी न थाए त्या सुधी तापमान अचल हतु एम अहिया बद्दूज पाणी गराल मा रुपान तरी न थाए क्या सुधी तापमान के उल्या छे अचल अहिया पड़े उज क्या आपड़े जे गर्मी आपिये छिए विकर्मी अंदर ज्याना संघटक उजमा चुपाईली होन तो ब्याक्या थाए कि पडार्थ ने तैना उत्कलन बिंदू जेकला तापमाने एक वाता वरण दबाने एक किलोग्राम प्रवाही ने वायो स्वरोपमा रुपान तरिक करवा माठे आपड़ी पड़ती जरुली उसमा उर्जा एकले बास्पी बवन गुपत उसमा विद्यार्थि मित्रो मारिक साथे दरिक जना व्याक्यानू फरिथी पुण्डरा वर्टन परशे पडार्थ ने तैना उत्कलन बिंदू जेकला तापमाने एक वाता वरण दबाने एक किलोग्राम प्रवाही ने वायो स्वरोपमा रुपान तरिक करवा माठे आपड़ी आनो अर्थ जे महियां किदू बरःपने पानी माठे मैहियां पाणी एला वराल माठे कि 373 केल्वीन टापमाने पाणीनी बास्पना इकलों मा रहेली उर्जा तेज ता पने सेक्पमाने रहेला पानी करता कि वह होईppen याद राखो याद करो विद्याद राखो इजयांत पास से होई प्रावर इटले पाणी गरम पाणी करता पाणी नी वराल थी वधू दजाई से आटलू बास्पी भवन गुप्त उसमा विशे परिदिवभर पदार्थ ने तेना उतकरन बिंदू जितला तापमाने अने एक वातावर्ण दबाने एक किलोग्राम प्रभाहिने वायोस्वरूप मा रुपान पलित करवा माटे आपवी पड़ती जरूरी उसमा विशे एकले बास्पी भवन गुप्त उसमा त्रणसों तोक्तेरी केल्वीन तापमाने पाणी नी बास्पना कणों मा रहेली उर्जा तेज तापमाने रहेला पाणी करता वधू है चे एकल गरम पाणी करता पाणी नी वरार्थी वधू दल्जाए चे वरार्थी जितलू दाज लागे एकली पाणी थी लागते न थी रावर द्रव्यनी अवस्था उपर तापमाननी असर अहीं आपड़े चाट स्वरूपे दर्शार्यूचर के गन अवस्था होय औने यहने गरम करिये उसमा आपिये तो सामारूपान तरित थाए प्रवाही अवस्थामा प्रवाही अवस्थाने गरम करिये तले सामारूपान तरित थाए वायू अवस्थामा आज वस्तु उंधी करवाम आवे वायू अवस्थाने अपने ठंडू करिये वरार्णे ठंडी बने बरब वायू अवस्था ने ठंडू करिये तो प्रवाही मां और प्रवाही ने ठंडू करो तो सामा रुपान तरित थाए गन स्वरुप मां अत्यारे हाल वज्चेना भग माज ध्यान अपवानू छे के गण अवस्था होई गरम करोतो प्रवाही, प्रवाही अवस्था होई गरम करोतो वायू, वायू अवस्था होई ठंडू करोतो प्रवाही अन प्रवाही अवस्था होई ठंडू करोतो गणू, હવે હેને આપણેક બીજો એરો આપ્યો છને કિટલા પદાર થો એવા હોઈ કે જેને ગરમ કરીએટલે પ્રવાહી કેટલા પદાર્થો એવા છે જેને આપણે ગરમ કરીએટલે કરમ કરીએટલે કરમ કરીતલે કેતલે કેતલા પદારથ કેતો આ પ્રકાર્ણો ગુણો ધરમ ધારાવે છે એ પદારથો ને આપણે કરીએ છીએ ઉર્ધવ પારથી પદારથ માથી વાયુ માથી સી ધુગણ અને ઘનમાથી સી દુવાયુ તો એવા પદારથ ને કવે ઉર્ધવ પારથી પદારથ આને ક દાખલા તલીકે કપૂર અને નોસાથ એમોનીં કલોરાય્ડ અને ડામરની ગોળી હીયાં આપણને પાથ્યે અને ઉપર હીયાં રુનું પુળું લગાવીં છે નીચે થી બરનાર આપ્રુતિમાં દર સામયો સાધર લગે તારની જ અને ગરમ કરવાનું સારું કરીશું લે જે નોસાર છે એ સીધોજ વાયું સારુપમાં રૂપાન તલી થશે અને કા બાદ કરી હવે આપણે બાદ કરીએ દબાણ વાયુનું દબાણ કોઈ પાત્ર હયે એ પાત્રની દિવાલ પર સું લાગે તો કે દબાણ લાયુના કણ દવારા પ્રતી એકં ક્ષેત્ર ફણ દીટ વાયુનું જે બળ લાગે છે એ બળને કે વાય વાયુનું દબાણ પાત્રની દિવાલ પરના વાયુના કણ દવારા પ્રતી એકં ક્ષેત્ર ફણ દિઠ લાગતા બળને વ પરશન માટે આ વાક્કે યાદ રાજો એક એટિએમ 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 એટમસ્ફીયર નોટ એ અં દર્યાની સપાટી ઉપરના વાતાવરણના દબાણને એક વાતાવરણ એવુ કેવામાં આવે છે વિદ્યારથી મિત્રો અહ્યાં આજના તાસને આપણે હીરામા પીએ છીએ રહામણ છેરં આપૐમાં હહાએ એળાં દેએ એળાાં એચારાય એાચાંડ એહાં હાાંડ એહારાંમ झाल झाल